क्या आप जानना चाहेंगे कि गोभी को काटने का सही तरीका क्या है? चलिए जानते हैं। सबसे पहले गोभी के बाहर लगे बड़े पत्तों को हम अलग करेंगे। उसके बाद डंठल को अलग करना है। गोभी की डंठल के ऊपर चाकू से छोटा सा कट लगाने के बाद हाथों से उसे हम तोड़ देंगे। ठीक उसी तरीके से हम गोभी को एक बार और स्प्लिट करेंगे। अब एक चाकू की मदद से हम इसके छोटे-छोटे फ्लोरेट्स काटेंगे। देखिए, गोभी बिल्कुल भी वेस्ट नहीं हुई। और घबराइए नहीं, ये जो डंडी बची है ना, इसका भी हम इस्तेमाल करेंगे सब्जी बनाने में। गोभी के फूल के नीचे होते हैं नाजुक पत्ते, जिनको तोड़कर हम अलग कर लेंगे। ये लीजिए, हमारी गोभी तैयार। अब गोभी की जो डंठल है उसे हम साइड से ट्रिम करेंगे। ये इसका सख्त हिस्सा होता है और अंदर के नर्म हिस्से को आप छोटे-छोटे टुकड़ों में काटकर सब्जी, सूप या सैलेड में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो लीजिए, गोभी काटने का सही तरीका अब आपको मालूम है।